हालो और वेलकम फ्रेंड्स यहां पर एक छोटा सा कोड मैंने टाइप किया है और वो कोड क्या है वो मैं आपको देखाता हूं यह देखिए यह वो कोड है और यह दो नमबर्स को एड करने का प्रोग्राम है कोई खास बात तो इत्मा नहीं है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस आपको जरूर देखेगा यहां पर देख सकते हैं किस तरीके से बनाया गया है इसमें मैंने एक function create किया है वो function का नाम है add और वो दो नमबर्स को add करेगा देख सकते हैं ठीक है और अगर मैं इसको चलाता हूँ चलिए इसको चलाते हैं फैले बिल्ट पर चलते हैं और इसको compile करवाने की कोशिश करते हैं तो इसको save करेंगे compile करवाते वक्त ही और यहाँ पर मैं add नाम दे देता हूँ dot c लगाएंगे क्योंकि c language के file की extension होती है तो यह हो गया तो program तो अब successfully execute हो गया अब यहाँ से ब्यूर्ट पर चल के इसको run भी नंबर करवा देना है compile को करवा दिया अब run करवा देते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं चैके फिर फिर सबनेंबर को add करवाने की जरूरी नंबर काँए तो एप यह कहेगा कि जो नंबर कीजिए तो यह तो इसको add की दो पूछ रहा है कि क्या फिर दो नंबर्स को एड़ करना चाहते हैं तो function का यही तो कमाल है जितनी बार चाहेंगे उतनी बार नंबर्स को एड़ कर पाएंगे ठीक है और यह कोई बहुत बड़ा logical नहीं है इसमें मैंने सिर्फ एड़ नाम से करते हैं और यह पूरी की पूरी definition लिखी गई है इस function की ठीक है और last में इस function को call किया गया है तो यह है function calling इसे कहते है function को call करना ठीक है तो जब भी हम इसको चलाएंगे तो यह दो नंबर्स को एड़ करके देदेगा ठीक है तो आई होप कि आपको बात समझ में आई होगी ओक तो वीडियो अच्छी लगे तो इसे share कीजेगा thank you for watching this video